जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल फिन 91। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि सर ये कोई भी क्लिक बेट वीडियो नहीं है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, क्योंकि सर आप लोग भी परेशान हैं क्लिक बेट वीडियोस देख देख के। ये बिल्कुल एक सीधी सादी वीडियो है जो वाकई में आपको 1300-1400 रुपए पर मंथ जुड़वा के आपके लिए दिलवा सकती है आपको 12 करोड़ रुपए का कॉर्पस, जिससे आप अपने रिटायरमेंट के बाद पूरी जिंदगी ऐशो आराम से बिता सकते हैं, राइट। तो पहली स्टेटमेंट सर जो मैंने दी है मैं उसे प्रूव करके रहूंगा और आपके ये 12 करोड़ रुपए इकट्ठे करवा के रहूंगा। बस आपने वीडियो को पूरा देखना है, कसम खा लीजिए। अगर आप ये छोटी सी वीडियो नहीं देख सकते लेकिन आप पैसा कमाना चाहते हो तो सर आप वही हो जो चाहते हैं कि सर हम मरे तो नहीं लेकिन स्वर्ग चले जाएं। तो भाई स्वर्ग जाना है तो पहले मरना पड़ेगा, और सर अगर आपको पैसे कमाने हैं तो भाई ये वीडियो प्रॉपर, प्रॉपरली पूरी देखनी पड़ेगी डिसिप्लिन के साथ, राइट। इससे पहले मैं आगे बढ़ूं सर, मैं आप लोगों को थैंक यू बोलना चाहता हूं। आप कितना फेथ, कितना विश्वास दिखाते हो मेरे ऊपर। वीडियो लेट हो जाती तो आप समझते हो कि कोई ना कोई बात होगी। एक्चुअली में सर बहुत सारे इश्यूज थे, मेरी लेग में इस समय इंजरी हो चुकी है बहुत भयंकर वाली, साथ साथ में सर मैं सीए स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूं, उनका रिजल्ट भी आया था, तो इसलिए कुछ दिनों तक मैं बिजी रहा। But don't worry, we are back. इस पर्टिकुलर वीडियो में तीन परसेंटेज ऑफ रिटर्न की बात करूंगा। एक जगह जहां से सर आप लोग आठ परसेंट रिटर्न कमा सकते हैं, दूसरी जगह जहां से आप लोग तेरह परसेंट रिटर्न कमा सकते हैं, तेरह से पंद्रह परसेंट के बीच में रिटर्न कमा सकते हैं, और तीसरी जगह जहां से आप साढ़े सत्रह परसेंट रिटर्न जो है कमा सकते हैं और अपने फाइनेंशियल गोल्स को आप अचीव कर सकते हैं, राइट। तो अब आठ परसेंट की अगर बात करता हूं तो सर बैंक से मिल जाएगा। तेरह चौदह परसेंट वाले अगर आप हैं तो हमारी इंडेक्स सीरीज की वीडियो देखिए, इंडेक्स फंड की सीरीज की वीडियो देखिए, वहां पे आपको पता चल जाएगा कैसे तेरह से पंद्रह परसेंट का रिटर्न जो मिलता है। और साढ़े सत्रह परसेंट अगर आप रिटर्न कमाना चाहते हैं तो हमने एडवांस फंडामेंटल एनालिसिस के ऊपर एक जबरदस्त कोर्स बनाया है जो कि अभी अवेलेबल है आप लोगों के लिए एडू नाइनटी वन ऐप पे। उसका लिंक मैं आई बटन में दे रहा हूं, नीचे कमेंट्स और डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। जरूर उस, उस कोर्स को चेकआउट कीजिए और देखिए कैसे आप सत्रह अठारह परसेंट तक का रिटर्न निकाल सकते हैं और कैसे अपने फाइनेंशियल गोल्स को अचीव कर सकते हैं। वैसे ये कोर्स अगर आप बाहर मार्केट में करने जाएंगे दस दस हजार, पंद्रह पंद्रह, बीस बीस हजार का होता है, लेकिन हमने इसे बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस पे, क्योंकि सर हम भी चाहते हैं जब हम बच्चों को सिखा रहे हैं कि कम प्राइस पे आप लोगों को जो है कम वैल्यू पे जो है आपको स्टॉक खरीदना चाहिए, तो भाई ये कोर्स भी आपको बहुत कम वैल्यू पे हम लोग प्रोवाइड कराएंगे, राइट। तो वाकई में सर अगर आप साढ़े सत्रह परसेंट रिटर्न चाहते हैं, एडवांस फंडामेंटल एनालिसिस का कोर्स कर लीजिएगा, उसी के बाद आप इन्वेस्टमेंट्स करनी जो है शुरू करिएगा डायरेक्टली। अब आते हैं सर अगले मुद्दे पे, वीडियो के टारगेट्स क्या हैं। वीडियो के सर बहुत सिंपल से टारगेट्स हैं। लाइक टारगेट रखते हैं सर कम से कम पांच हजार लाइक्स का। मुझे पूरा विश्वास है कि जो सर नई फैमिली हमारी बन रही है, जिससे सर हम लोग फाइनेंशियल अवेयरनेस फैला रहे हैं इंडिया में, आप लोग सर पांच हजार लाइक्स पक्का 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 कर दोगे, राइट। अपने डाउट्स जो हैं नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा मुझसे, मैं और मेरी टीम में से कोई ना कोई कोशिश करेगा आपको रिप्लाई करने की, राइट। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिएगा, क्योंकि मैं अकेला कुछ नहीं कर सकता जब तक आप मेरा साथ नहीं देंगे। तो शेयर करिए व्हाट्सएप ग्रुप में, टेलीग्राम में, जहां भी आपको टाइम मिलता है वहां पे। एंड यस, अगला टारगेट सर हमारा जो सब्सक्राइबर टारगेट होने वाला है वो होगा 90,000 और मुझे पूरा विश्वास हो चुका है सर ये टीम ये फैमिली कुछ भी कर सकती है। तो नब्बे हज़ार सब्सक्राइबर पर सर मैं अपलोड करूंगा अगली वीडियो और जल्दी से उस सब्सक्राइबर बटन के साथ खेलना शुरू कर दीजिए। सबको बता दीजिए कि सर हम लोग सिखा रहे हैं यहाँ पे इन्वेस्टमेंट, फाइनेंशियल प्लानिंग, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, राइट। तो अब सर हम लोग इस वीडियो में बात क्या करने वाले हैं, बहुत सिंपल है सर। हम लोग सर आपको बताएंगे कि कैसे आपने आपने मेरी पिछली दो तीन वीडियोस देखी हैं तो पहले मैंने आपको बताया था कि आपको पर मंथ कितना अमाउंट चाहिए होगा जब आप 60 साल की एज में हो जाएंगे, तब आपको पर मंथ कितना अमाउंट चाहिए होगा। आज अगर नब्बे हज़ार है तब वो अमाउंट जाके आज से 40 साल बाद वो अमाउंट जो है वो हो जाएगा 9 लाख के आसपास का। फिर मैंने आपको बताया था कि भाई अगर आप लोग 60 साल से पिचासी साल तक जिंदा रहेंगे, यानी 25 साल आप लोग बिना कमाए कैसे जिंदा रह सकते हैं, आपको वो अमाउंट निकालना है कि वो कॉर्पस मुझे कितना चाहिए। नेक्स्ट वीडियो मैंने आप लोगों को बताया था कि फॉर्मूलाज, प्रेजेंट वैल्यू क्या होती है, present value of an annuity क्या होती है, फ्यूचर वैल्यू क्या होती है, future value of an annuity क्या होती है, वो सारे फॉर्मूलाज मैंने आपको सिखा दिए थे। अब इन सब का इस्तेमाल करते हुए हम वो कॉर्पस का अमाउंट निकालेंगे। कॉर्पस का अमाउंट निकालने के साथ साथ मैं आपको बताऊंगा कि अब आप उस कॉर्पस के अमाउंट को अचीव कैसे कर सकते हैं, राइट। कॉर्पस का अमाउंट 12 करोड़ के आसपास आएगा अगर हम नब्बे हज़ार का एक्सपेंडिचर लेके चलेंगे। अब उस 12 करोड़ को हमने इस 40 साल में सेव कैसे करना है। 12 करोड़ सुनते ही कई लोगों की सिट्टी बिट्टी गुल हो जाती है और सर फिर वो घबरा जाते हैं, लेकिन चिंता मत करिए, मैं आपको बता रहा हूं कि ये आसान है। संदीप महेश्वरी जी के लिए एक लाइक इस वीडियो को देते चलिएगा और बोलिएगा एक बार आसान है। यस, 12 करोड़ का कॉर्पस 60 साल की उम्र में आसान है अगर आप डिसिप्लिन फॉलो करें, मेरी बताई हुई चीजों को अगर आप ढंग से फॉलो करेंगे तो। राइट गाइज, पीछे मेरी बेटी है जो थोड़ी सी शैतानी कर रही है, बट कोई बात नहीं, आ, उसके बारे में कभी और बातचीत कर लेंगे। तो बस सर अब ये वीडियो शुरू करते हैं। लाइक का बटन तड़क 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 करके दबा दीजिए। Right guys, thank you very much. चलिए जल्दी से 12 करोड़ रुपए इकट्ठे करने चलते हैं। चलिए सर, तो बस एनर्जी और जोश बना के रखिए और जो मैंने आपको कमिटमेंट करी वो मैं फुलफिल करके दिखाऊंगा कि आपके 1100-1200 रुपए महीने से मैं आपको सर आपका टारगेट अचीव कराऊंगा 11 करोड़ का, राइट। सो और 11 करोड़ रुपए कहां से आए मैं आपको ये भी बताने वाला हूं। जरा जल्दी से मेरे साथ बस जुड़े रहिएगा और देखते रहिएगा सारी की सारी वीडियो और समझिएगा। मैं हर बात को दो दो तीन तीन बार रिपीट करता हुआ चलूंगा। आपको सर stockmarket में पैसा कमाने हैं, आपको इन्वेस्टमेंट करनी है, आपको सर अपने पर्सनल फाइनेंस को सुधारना है, तो भाइयों पेशेंस, डिसिप्लिन बहुत ज़्यादा ज़रूरी। चलिए, ये मैंने अपनी पुरानी वीडियो में बताया था कि आपकी अभी जो एज है वो है 20 साल। आप रिटायरमेंट लेने की प्लानिंग कर रहे हैं 60 साल में, ऐसा मैं उम्मीद करता हूं। अब जो आपकी एज बची है 20 से 60 के बीच में वो है 40 साल, यानी वो 40 साल हैं जिसमें आप पैसा कमाओगे, जिसमें आप पैसा इन्वेस्ट करोगे, राइट। मैं मान के चल रहा हूं आप जियोगे 85 ईयर्स तक। लाइफ एक्सपेक्टेंसी मैंने थोड़ी बढ़ी हुई ली है क्योंकि आने वाले ज़माने में जो दवाइयां आ रही हैं, जो सब मेडिकल फैसिलिटीज आ रही हैं, उससे इंसान की जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी वो बढ़ेगी, राइट। अब आपकी remaining life, remaining life after retirement जो है आफ्टर रिटायरमेंट गाइज वो कितनी बची है? 25 साल की आपकी रिमेनिंग लाइफ बची है। अब मुझे चिंता इन 25 सालों की है क्योंकि भाई इन 40 साल में तो आप कमा रहे थे, आप खुश थे, आप मुस्कुरा रहे थे। इन 25 सालों में आप कमाएँगे नहीं, बल्कि इन 25 सालों में जो आपने इन 40 सालों में कमाया आपको उसे एंजॉय करना है, राइट। तो मान लीजिए आज आप 60 साल के हो चुके हैं और अब आप एंजॉय कैसे करेंगे, मैं वही आपको दिखाने जा रहा हूं। तो बहुत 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 ध्यान से फोकस बना के रखिएगा। मैंने आपसे पूछा था कि भाई आपके करंट एक्सपेंस पर मंथ कितने, किसने बोला नब्बे हज़ार, किसने बोला पचास हज़ार। तो जो भी फिगर है आप यहाँ पे डाल लीजिए, उसके हिसाब से हम एक फिगर निकालेंगे कि आपको कितने रुपए पर मंथ चाहिए होंगे आज से 40 साल बाद। तो आज ये मैंने क्या कर रखा था, ये मैंने पिछली वीडियो में सब कुछ पढ़ाए हुए आपको। गाइज अगर पिछली वीडियो नहीं देखी तो प्लेलिस्ट मत भूलो, सारी वीडियोस देखो, सारी वीडियोस आप ऊपर ऊपर से मत करो इस कोर्स को, डेप्थ में जाओ तब ये मजा आएगा। आइए, so current expense per month आपका 90,000 था, आफ्टर 40 ईयर सर आपके नाइन्टी हज़ार, नाइन्टी थाउजेंड की वैल्यू जो है वो होगी नौ लाख पच्चीस हज़ार सात सौ पंद्रह। यानी अगर आपको आज नब्बे हज़ार रुपये पर मंथ चाहिए ना, तो 40 साल बाद आपको नौ लाख पच्चीस हज़ार सात सौ पंद्रह रुपये पर मंथ चाहिए होगा। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन उठता है कि नौ लाख पच्चीस हज़ार सात सौ पंद्रह रुपये मुझे कितने साल तक चाहिए? इधर देखिए 25 साल तक चाहिए। Let me repeat, मुझे ये नौ लाख पच्चीस हज़ार सात सौ पंद्रह कितने साल तक चाहिए? 25 साल तक चाहिए भाइयों, 25 साल तक। सर ऐसा क्यों कह रहे हो? क्योंकि भाई आपको, आपको ध्यान सुनिए, ये आपका पर मंथ खर्चा है, ये नौ लाख पच्चीस हज़ार सात सौ पंद्रह, ये आपका पर मंथ खचरा, अ, कचरा बोल रहा हूँ, ये आपका पर मंथ खर्चा है और ये सर आपको अगले 25 साल तक चाहिए, राइट। अब हैरान करने वाली बात है, मैं आपका वो कॉर्पस का अमाउंट आपको पता लगवाना चाहता हूँ कि जो आपके बैंक अकाउंट में आपके 60 साल की उम्र में पड़ा हो, जो आपके बैंक अकाउंट में आपके पास 60 साल में पड़ा हो, कहाँ चला गया, हाँ 60 साल में पड़ा हो, ताकि आप हर महीने उसमें से नौ लाख पच्चीस हज़ार सात सौ पंद्रह रुपये निकालते रहें और वो भी कितने साल तक निकालते रहें, 25 साल तक निकालते रहें। ये कॉर्पस का अमाउंट सर अपने को निकालना आना चाहिए, राइट। तो यहाँ पे मैं यूज़ करने वाला हूँ प्रेजेंट वैल्यू का formula, present value of an annuity का formula, right. So present value का फॉर्मूला क्या बोलता है जी, रेट लगा लेते हैं हम लोग और रेट लगा के चलते हैं हम लोग बैंक की एफडी का रेट आठ परसेंट एज्यूम कर रहे हैं। इस आठ परसेंट पे घबराइएगा मत, उस समय जो भी होगा उसके हिसाब से हम लोग इसको एडजस्ट कर लेंगे, क्योंकि इस रेट से आपकी इन्फ्लेशन का रेट भी जो है जुड़ा हुआ है, तो जो रेट यहाँ पे होगा उसी के अकॉर्डिंग से इन्फ्लेशन का रेट होगा। पर मंथ मुझे कितने पैसे चाहिए मेरे को ये पता लगाना है। पर मंथ मुझे चाहिए सर नौ लाख पच्चीस हज़ार सात सौ पंद्रह रुपये, राइट। अच्छा पीरियड कितना है, यहाँ पे सबसे पहले पीरियड आएगा। आठ परसेंट को मैं बारह से डिवाइड कर देता हूँ क्योंकि मुझे पर मंथ पैसा चाहिए। पीरियड है मेरे पास पच्चीस साल का, तो पच्चीस साल को सर मैं बारह से मल्टीप्लाई कर देता हूँ क्योंकि मुझे पर मंथ पैसा चाहिए। और पेमेंट सर मुझे जो चाहिए वो चाहिए नौ लाख पच्चीस हज़ार सात सौ पंद्रह रुपये की। फ्यूचर वैल्यूज मैं सर अभी जीरो मान के चल रहा हूँ और मैंने ये लीजिए कर दिया एंटर। अब आप अमाउंट देख के होने वाले हैरान, ग्यारह करोड़ निन्यानवे लाख और thirty nine thousand seven hundred and seventy two rupees. अगर आपके पास, ध्यान से सुनिएगा, अगर आपके पास अपनी सिक्सटीएथ ईयर में, यानी जिस दिन आप साठ साल के हुए आपके बैंक में इतना पैसा होगा, तो आप अगले पच्चीस साल तक नौ लाख पच्चीस हज़ार सात सौ पंद्रह रुपये जो हैं वो विड्रॉ कर पाएंगे बिल्कुल शांतिपूर्वक तरीके से, और अपनी ज़िंदगी को आने वाले 25 साल को उसी ऐश और आराम के साथ जी पाएंगे जैसे आप यहाँ पे जी रहे थे। हाँ जी, जैसे आप लोग कम ऑन टेल मी यहाँ 40 साल में जी रहे थे, वैसे ही आप अपने अगले 25 साल जो है वो जी पाएंगे अगर आपके पास ये अमाउंट जो है मिल जाए। हाँ जी, ये अमाउंट आपको मिल जाए कौन सी एज में, सिक्सटीएथ ईयर में। अब सवाल आता है कि सर ये अमाउंट मिलेगा कैसे? लीजिए, तो उसका आंसर सर मैं आपको इस कॉलम पे देने वाला हूँ। यहाँ मैंने बनाया है amount to be deposited per month from the age of 20 till 60 so that I can get the required corpus. तो इन सिंपल वर्ड्स मैं कितना अमाउंट पर मंथ जोड़ता रहूं ताकि सर मुझे ये 11 करोड़ रुपए जो है मेरे अकाउंट में मिल जाए। लगभग 12 करोड़ मान के चलिए, 12 करोड़ रुपए जो है मेरे अकाउंट में मिल जाए। अब देखिएगा सर, जो मैंने प्रॉमिस किया था, तुम्हारा भाई क्लिकबेट वीडियो नहीं बनाता, तुम्हारा भाई तुम्हें सच्चाई बताता है और तुम्हारे साथ खड़ा रहेगा, और मैं ये करके दिखाऊंगा आपको। मैं अपनी अपनी लाइफ में तो ये कर ही रहा हूं और मैं आपसे करवा के मानूंगा कि आपको मैं 12 करोड़ रुपए जुड़वा जुड़वा के दूंगा सर आपके सिक्सटीएथ ईयर में। और याद रखिएगा, सिर्फ आपसे 1100, 1200, 1500 रुपये महीने से ही ये काम चला दूंगा मैं, अगर आप मेरे साथ जुड़े रहेंगे तो। तो देखते हैं कि अगर हम बैंक में, बैंक से अगर हम लोग पैसा लेना चाहते हैं 11 करोड़ निन्यानवे लाख का 60 साल में, सिक्सटीएथ ईयर में, तो मुझे कितने पैसे पर मंथ जोड़ने होंगे। अब मैं बोल रहा हूँ कितने पैसे पर मंथ जोड़ने होंगे, तो मुझे नया फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा पीएमटी का। देखिए पीएमटी का फॉर्मूला क्या क्या रहा है, जरा ध्यान से देखिएगा। Calculates the payment for a loan based on constant payment and a constant interest rate. Basically ये फॉर्मूला जो है ईएमआईज निकालने के लिए काम आता है, लेकिन हम इससे एसआईपी के अमाउंट भी निकालते हैं अपने गोल को ध्यान में रखते हुए। इस समय हमारा गोल ये है, हम निकालना चाहते हैं कि हम हर महीने कांस्टेंट पेमेंट कितनी करें कांस्टेंट रेट ऑफ रिटर्न पे, कि हमें भाई ये वाला अमाउंट जो है रिसीव हो जाए अपने सिक्सटीएथ ईयर पे, राइट। सो मैं इसका फॉर्मूला जो है आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, जरा ध्यान से देखते चलिएगा। सो पीएमटी का फॉर्मूला लगाऊंगा मैं, रेट मैं मान के चल रहा हूँ, बैंक में मैं इन्वेस्ट करूँ तो आठ परसेंट पर एन पर मंथ के हिसाब से, मतलब मैंने इसको बारह से डिवाइड कर दिया क्योंकि मुझे पर मंथ पैसे जोड़ने हैं। आठ परसेंट के रेट पे मैं सर कितने साल, चालीस साल है मेरे पास अभी जोड़ने के लिए पैसा, चालीस साल तक पैसे जोड़ूंगा। प्रेजेंट वैल्यू मान के चल रहा हूँ जीरो, यानी मैं अभी ठन ठन गोपाल हूँ, मेरी जेब में एक भी रुपया नहीं पड़ा है, राइट। फ्यूचर वैल्यू जो है वो मुझे क्या चाहिए, फ्यूचर वैल्यू सर मुझे चाहिए ग्यारह करोड़ निन्यानवे लाख की। अब मैं इसको मारने वाला हूँ एंटर। एंटर मारते ही वो अमाउंट निकलेगा पर मंथ जो मैं आज से यानी 20 साल की उम्र से जोड़ना शुरू करूं और मुझे 40 साल की उम्र में जाके 11 करोड़, सॉरी 60 साल की उम्र में जाके 11 करोड़ निन्यानवे लाख रुपए मिल जाए। ये लीजिए सर चौंतीस हज़ार तीन सौ सत्तावन या thirty four thousand three hundred and fifty seven rupees अगर मैं पर मंथ जोड़ लूँ, कम ऑन गाइज मेरे साथ, अगर मैं thirty four thousand three hundred and fifty seven rupees per month जोड़ लूँ तो सर मैं ये अमाउंट जो है रिसीव कर सकता हूँ। अब मन में एक बड़ा क्वेश्चन आ रहा है, सर इतने पैसे होते ना हमारे पास पर मंथ जोड़ने के लिए, तो कभी कभी अपन को लगता है अपन ही भगवान है। ओके ओके, कोई बात नहीं, नहीं है सर, मान लेते हैं नहीं है। चलो एक काम करते हैं, पापा से उधार ले लें थोड़े से पैसे। सर पापा उधार नहीं देंगे, चलो छोड़ देते पापा को। मैं कहता हूँ आपने ये पैसा जो है stockmarket में इन्वेस्ट किया और stockmarket में मेरे कहने पे आपने ये पैसा इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट किया, इंडेक्स फंड में, राइट। और हम एज्यूम कर रहे हैं कि इंडेक्स फंड आपको तेरह परसेंट का रिटर्न दे रहा है। अभी मेरे को ना बताने मत बैठ जाना नीचे कि सर हमने चेक किया सर इंडेक्स फंड का रिटर्न सर आठ परसेंट है, नौ परसेंट। मैं कह रहा हूँ ओवर द पीरियड देखो, जिस दिन सेंसेक्स शुरू हुआ था उससे लेके आज तक, जिस दिन निफ्टी शुरू हुई थी उससे लेके आज तक कितना रिटर्न है मुझे ये बताओ, राइट। चलिए लेट्स गो. तो हमने दिखा दिया जी यहाँ पे इक्वल्स टू, इक्वल्स टू दबाने के बाद सर हम लोग वही पीएमटी का फॉर्मूला लगाते हैं यहाँ पे पीएमटी, और इस बार सर रेट हम लोग ले रहे हैं तेरह परसेंट का। तेरह परसेंट को बारह से डिवाइड कर दिया, पीरियड सर अपने वही है चालीस, चालीस को हमने बारह से मल्टीप्लाई कर दिया। प्रेजेंट वैल्यू सर अभी हम लोग ठन ठन गोपाल होके बैठे हुए हैं। फ्यूचर वैल्यू सर अपने को पता है कौन सी चाहिए, ये ग्यारह करोड़ वाली फ्यूचर वैल्यू चाहिए। मैंने कर दिया सर इसको एंटर। सात हज़ार चार सौ तेरह रुपये अगर आप लोग पर मंथ जोड़ दें, सात हज़ार चार सौ तेरह रुपये अगर आप लोग पर मंथ जोड़ दें तो आपके पास ये काम आपको चालीस साल तक करना है और चालीस साल में सर आपके पास जो है चालीसवें साल के बाद फोर्टी फर्स्ट ईयर में सर आपके पास इतने पैसे होंगे। याद रखिएगा सिर्फ सात हज़ार चार सौ तेरह। अपने घर वालों को जाके आज दिखाइए कि पापा अगर आप सिर्फ पचहत्तर सौ रुपये पर मंथ जोड़ोगे ना तो चालीस साल में वो ग्यारह करोड़ रुपए बन के निकलेंगे। ग्यारह भी मैं गलत बोल रहा हूँ, बारह करोड़ रुपए जो है वो बन के निकलेंगे। मैं यहाँ पे ना एक stockmarket टू का भी ऑप्शन ले रहा हूँ, stockmarket टू। अब मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि आप एक इंटेलिजेंट इन्वेस्टर हैं और आपने सर सत्रह परसेंट का, साढ़े सत्रह परसेंट का रिटर्न निकाल लिया। जी हाँ, साढ़े सत्रह परसेंट का। साढ़े सत्रह परसेंट का रिटर्न कैसे निकलेगा भाई, आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा उस केस में। देखिए ये जो सात हज़ार चार सौ तेरह है ना, ये तो बिना ध्यान दिए भी सर आप लोग इतना रिटर्न निकाल सकते हो, बिलीव मी, बिना ध्यान दिए भी। आपने मेरी इंडेक्स फंड की पुरानी वीडियोस देखी होंगी और मुझे उम्मीद है कि सर आपको पसंद आई होंगी। तो आप सिर्फ उसमें इन्वेस्ट करिए आंख बंद करके। I D F C, U T I, मैंने दोनों के बारे में बताया आपको, जिसने नहीं देखिए लिंक देख सकते हैं ऊपर आप लोग आई बटन में। अब सर मैं मान रहा हूँ आप साढ़े सत्रह परसेंट का रिटर्न निकाल रहे हैं। आपने सर हमारा एडवांस फंडामेंटल एनालिसिस का कोर्स कर रखा है, आपने सर बहुत सारी जानकारी ले रखी है stockmarket की, आपको फंडामेंटल एनालिसिस बहुत अच्छे से आता है। तो अब हम क्या कैसे सर इसके अंदर अमाउंट निकाल सकते हैं। फिर से सर वही फॉर्मूला लगाऊंगा पीएमटी का। रेट ले लिया सर मैंने अपना इस बार साढ़े सत्रह परसेंट, साढ़े सत्रह परसेंट का रेट सर मैंने ले लिया, राइट। डिवाइड बाय इसको बारह कर दिया और उसके बाद मैंने क्या किया, पीरियड जो है मेरे सर मेरे पास सर वही है चालीस इंटू बारह। प्रेजेंट वैल्यू जो है सर मेरे पास है जीरो, टंटन गोपाल है भी हम लोग, और फ्यूचर वैल्यू सर अपनी हमें तो यही चाहिए। अब देखिएगा वो मैजिकल फिगर सोलह सौ रुपये, सोलह सौ, चलो सत्रह सौ रुपये पर मंथ अगर आप जोड़ेंगे तो भी आप सर बारह करोड़ रुपए निकल, लेके निकलेंगे आज से चालीस साल बाद। अब सर मैं आपको एक जो जादुई चीज़ बताने वाला था, stockmarket टू का ही ऑप्शन लेके चलते हैं। देखिएगा कि हैरान कर देने वाली बात, stockmarket टू का ही ऑप्शन लेके चलते हैं और सब सब चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा। पहले ये मेरा ये मामला ठीक हो जाए ज़रा। stockmarket टू का ऑप्शन लेके चलते हैं, इक्वल्स टू पीएमटी, देखते जाइएगा फॉर्मूले को ध्यान से देखिएगा। साढ़े सत्रह परसेंट का मैंने रिटर्न एज्यूम कर लिया है यहाँ पे, डिवाइड बाय इसको बारह कर रहा हूँ। पीरियड्स में फिर से वही चालीस इंटू बारह लेके चल रहा हूँ। प्रेजेंट वैल्यू सर इस बार मैं ले रहा हूँ। मैं मानता हूँ कि आपने पापा से जाके बोला, पापा पच्चीस हज़ार रुपये दे दो मुझे बस अभी अभी राइट now बीसवें साल में, और पापा नहीं भी देंगे तो मैं दूंगा तुम्हें, चिंता मत करो, मैं दूंगा तुम्हें। ये पच्चीस हज़ार रुपये सर हमने आपके, मैं कैसे दूंगा बता रहा हूँ अभी। फ्यूचर वैल्यू सर हमें चाहिए वही अपनी, हमने माइनस फ्यूचर वैल्यू ले ली। अब अगर आपके पास आज की डेट में पच्चीस हज़ार रुपये पड़े हैं और आपके पास चालीस साल हैं, तो आप चालीस साल में कितना अमाउंट पर मंथ जोड़ें कि आपके पास बारह करोड़ का अमाउंट फिक्स हो जाए। देखिए सर दो हज़ार, यहाँ पे मुझसे कुछ गलती हुई, क्या गलती हुई मैं बता देता हूँ। वो मेरे को, अरे नलायक, ये मुझे जो है यहाँ पे ये पच्चीस हज़ार रुपये मैंने माइनस में ले लिए क्या? हाँ जी ले लिए, ठीक है, सब कुछ ठीक करा है तो मैंने फिर ये एरर कैसे आ रहा है? ये मेरे पास पच्चीस हज़ार रुपये हैं। लीजिए सर तेरह सौ चौदह रुपये, तेरह सौ चौदह रुपये सर अगर आप पर मंथ जोड़ेंगे, अगर आपके पास आज पच्चीस हज़ार रुपये हैं तो आप तेरह सौ उनको भी डाल दीजिए stockmarket में, साढ़े सत्रह परसेंट रिटर्न वाली जगह पे। साढ़े सत्रह परसेंट रिटर्न कैसे आएगा भाई, वो आपको stocks चूज करने पड़ेंगे। वहां पे मैं ये नहीं बोल रहा कि इंडेक्स आपको इतना रिटर्न देगा, वहां पे आपको सर stocks चूज करने पड़ेंगे। वो थोड़ा टेढ़ा काम है, उसके लिए सर आपको पहले पूरी जानकारी लेनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास सर एक स्टॉक है जो पिछले दो साल से मुझे लगभग जो है वो पैंतीस चालीस परसेंट का रिटर्न दे रहा है। मुझे नहीं पता वो फ्यूचर में देगा नहीं, लेकिन पैंतीस चालीस परसेंट का रिटर्न मैं उससे निकाल रहा हूँ। अगर दस साल भी मैं कर गया तो सर मेरे लिए बहुत है वो चीज़। एनीवेज, तो तेरह सौ चौदह रुपये अगर आप हर मंथ जोड़ें और अभी आप पच्चीस हज़ार रुपये का अरेंजमेंट कर लें, वो कहाँ से करेंगे वो भी मैं बताऊँगा, तो सर आप आज से चालीस साल बाद ग्यारह बारह करोड़ रुपये लेके अपनी जेब में बैठ सकते हैं। Yes you heard it right, बारह करोड़ रुपए और सिर्फ तेरह सौ चौदह रुपये पर मंथ। ये कैलकुलेशंस आपको करके देखनी पड़ेंगी, ये कैलकुलेशंस आपको सीखनी पड़ेंगी और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा। तो आपको सर अगर कुछ फॉर्मूले समझ में आए, आप अपने घर वालों के साथ बैठिए, उन्हें वीडियोस दिखाइए, बार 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 ये वीडियोस दिखाइए एंड मोटिवेट देम कि सर चलो इन्वेस्टमेंट करते हैं, पापा चलो इन्वेस्टमेंट करते हैं, पापा ये ज़रूरी है, क्योंकि पापा आज भी बैंक में लगे हुए हैं और मम्मी भी आज भी बैंक में लगी हुई हैं। आपको stockmarket में उतरना, stockmarket में प्लीज़ डायरेक्ट equity से एक्सपोजर ना लें। इंडेक्स फंड में देखिए कितना मज़ा है, पिचहत्तर सौ रुपये पर मंथ से काम हो जाएगा, राइट। और कम पैसे हैं तो कम इन्वेस्ट कीजिए, कम पैसे हैं तो कम इन्वेस्ट कीजिए। अगर आपका यहाँ पे मैं खर्चा कम कर देता हूँ, आप देखिए कितनी मैजिकल फिगर आएंगी। आपका, आपका घर का खर्चा मैंने लगा लिया पचास हज़ार रुपये पर मंथ है, तो आपको सर आज से चालीस साल बाद हर, हर महीने कितना चाहिए होगा, पाँच लाख चौदह हज़ार रुपये। आज से चालीस साल बाद आपके पास कितने का कॉर्पस होना चाहिए, छः करोड़ छियासठ लाख रुपए का। बैंक में सिर्फ उन्नीस हज़ार रुपये डालोगे आपके पास छः करोड़ छियासठ लाख रुपए निकलेगा। stockmarket वन में चार हज़ार एक सौ अठारह रुपये डालोगे छः करोड़ छियासठ लाख मिलेगा। और साढ़े सत्रह परसेंट रिटर्न वाली stockmarket में सिर्फ नौ सौ तैंतीस रुपये महीने डालोगे छः करोड़ छियासठ लाख रुपये निकलेगा। सो गाइज ये तो आप लोगों को समझना पड़ेगा आपके घर का खर्चा कितना है, आपको चालीस साल बाद कितने पर मंथ खर्चा पड़ेगा और आपको उसको कमाने के लिए कितना कॉर्पस चाहिए, और उसके बाद आप ये कैलकुलेशन जो है करके देख सकते हैं। Why only one option, we have plenty of options. Bank है, पीपीएफ है, stockmarket है, म्यूचुअल फंड्स हैं, इंडेक्स फंड्स हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ पे आप लोग जो है इन्वेस्ट कर सकते हैं और अपने टारगेट्स को आप लोग अचीव कर सकते हैं, राइट। सो फाइनेंशियल प्लानिंग के लिए ये शीट जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। जब भी आप फाइनेंशियल प्लानिंग करने बैठें तो इन चीज़ को ज़रूर ध्यान रखिएगा। देखिए और चीज़ों और, और भी आपके फाइनेंशियल गोल्स हो सकते हैं, पढ़ाई के लिए पैसे इकट्ठा करना है, हो सकता है सर आपको एक फॉरेन ट्रिप के लिए पैसा इकट्ठा करना है, गाड़ी के लिए पैसा इकट्ठा करना है, there may be n number of things जिनके लिए आपको पैसा इकट्ठा करना है। लेकिन सर आपको सबसे पहले अपनी रिटायरमेंट का जुगाड़ करके रखना है कि जब मैं रिटायर हो जाऊंगा, जब मैं सर साठ साल का हो जाऊंगा, उसके बाद के जो पच्चीस साल मुझे जीने हैं वो मैं चैन से जी पाऊँ। सबसे पहले आपको उसका उपाय करके रखना है और उसका उपाय अगर आपको करना है तो आपको सर सबसे पहले ये अमाउंट निकालना पड़ेगा कि मैं आज पर मंथ जो है कितने पैसे डालता जाऊँ कि भाई मुझे अपने रिटायरमेंट का कॉर्पस मेरे रिटायरमेंट की एज पे तैयार मिले, राइट। इसी तरीके से इन्हीं फॉर्मूलेस का यूज़ करके मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने बच्चों की, आपको लग रहा होगा सर अभी हम खुद बच्चे हैं, लेकिन आपके भी तो भाई एक टाइम पे बच्चे होंगे ना। आप चाहते हैं कि सर आप अपने बच्चों के लिए आज से फाइनेंशियल प्लानिंग करके रखें, यस, तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, आने वाली वीडियोस में बताऊंगा कि आप अपने बच्चों के लिए फाइनेंशियल प्लानिंग कैसे करके रख सकते हैं, राइट गाइज। चलिए सर इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much. I hope आप लोग वीडियो को लाइक कर रहे हो लगातार, चैनल को सब्सक्राइब करके रखा हुआ है आप लोगों ने, और बेल आइकन पे हिट करके ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन रखिए। मैं माफी चाहूंगा मैं वीडियोस लेट डालता हूं, लेकिन भाई जब भी डालता हूं कमाल डालता हूं, राइट। चलिए thank you very much, all the best, stay connected, stay जय हिंद। और हाँ, सीखते रहें क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद। Bye bye and take care guys.